नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution पर। दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारा लैपटॉप जो है बंद हो जाता है, मतलब हमारा लैपटॉप जो है ऑन नहीं होता है, ठीक है। तो उस टाइम पे हम क्या सोचते हैं कि शायद हो सकता है कि हमारा चार्जर ख़राब हो या हो सकता है हमारे लैपटॉप में दिक्कत हो। तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि आप किस तरीके से अपने चार्जर को मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं, ठीक है। आपको विदाउट मल्टीमीटर भी चेक करना बताऊंगा और मल्टीमीटर से भी चेक करना बताऊंगा कि आप जो है किसी भी लैपटॉप के चार्जर को मल्टीमीटर से और विदाउट मल्टीमीटर किस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो अभी जो है आपको अडेप्टर की तरफ लेकर चलूँगा। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tricks related videos आती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो जरा सी पसंद आए तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आप सबके लिए इतनी प्यारी प्यारी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए। और ये जो है मेरा Instagram का लिंक है, Instagram पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। अगर आपके laptop, computer, LCD, LED वगैरह किसी में भी कोई भी दिक्कत आ रही हो तो वहाँ जो है आप मेरे साथ वीडियो को, स्क्रीनशॉट को, किसी भी चीज़ को शेयर करके अपनी जो है प्रॉब्लम का सोल्यूशन मुझसे ले सकते हैं। उसके आपको कोई भी चार्ज नहीं देने हैं, ठीक है। तो फटाफट से जाइए Instagram पे और जाके मुझे फॉलो कीजिए और मैसेज करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फटाफट से चलते हैं चार्जर की तरफ और देखते हैं किस तरीके से हम इसको पहले बिना मल्टीमीटर के चेक करेंगे और फिर जो है इसको मल्टीमीटर के साथ में भी चेक करके आपको मैं दिखाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ले आया हूँ आपको लैपटॉप की तरह। आप देखते हैं कि आपकी जो लैपटॉप की बैटरी है वो बिल्कुल डेड हो जाती है। उसके बाद जो है आप जो है इस चार्जर को कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद भी आपका लैपटॉप ऑन नहीं होता है, मतलब चार्जर लगाने पे भी आपका लैपटॉप जो है वो ऑन नहीं हो रहा। उस समय पे हमारे को दो चीज़ें मन में आती है कि हमारे लैपटॉप में दिक्कत है या हमारे चार्जर में दिक्कत है, ठीक है। अब कुछ लोगों के पास मल्टीमीटर अवेलेबल होगा और कई लोगों के पास जो है मल्टीमीटर घर में अवेलेबल नहीं होगा। तो दोनों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोनों तरीके से आप किस तरीके से समझ सकते हैं। वैसे मैं आपको पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जब आपको एडवांस लेवल पे अपने अडेप्टर को चेक करना हो तो आपको मल्टीमीटर की जरूरत पड़ेगी। बाकी नॉर्मल तरीकों से भी मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है आपका नॉर्मल तरीके से ही 90% आप चेक कर ले अपने अडेप्टर को लैपटॉप के, ठीक है, कि वो ठीक है या ख़राब है। बाकी एडवांस लेवल में जाने के लिए, मतलब एडवांस लेवल से चेक करने के लिए आपको अपने अडेप्टर को मल्टीमीटर से ही चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं ले आया हूँ आपको अपने अडेप्टर की तरफ, ठीक है। तो वैसे तो ये अडेप्टर ठीक है, फिर भी मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि अडेप्टर ख़राब है सही आप किस तरीके से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ये डेल का अडेप्टर है, ठीक है, और इसके अंदर जो है लाइट है, ठीक है। लाइट होने का बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है अडेप्टर के अंदर में, तो हो सके तो लाइट वाला ही अडेप्टर आपको लेना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास लाइट वाला अडेप्टर है तो आधे से ज़्यादा चेकिंग तो आपकी बिना कुछ करे ही हो जाएगी, ठीक है। अगर फिर भी लाइट नहीं है तो फिर भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको चेक करना है। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी जो है इस तरफ पावर केबल लगी होती है, ठीक है।
ये पावर केबल आपकी इस तरीके से अडेप्टर में लगी होती है, ठीक है। कई बार तो ये होता है कि अडेप्टर की पावर केबल ही ख़राब होती है, ठीक है। अच्छा, पावर केबल किस तरीके से पता करनी है, इसके लिए मैंने मल्टीमीटर से चेक करने के लिए आपकी पावर केबल को मल्टीमीटर से किस तरीके से चेक करते हैं एक वीडियो बनाई है। उस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन पे जो है मैंने उसका लिंक दे रखा है। फटाफट से जाके आप जो है मल्टीमीटर से किस तरीके से बिल्कुल डिटेल के साथ में हम पावर केबल को किस तरीके से चेक कर सकते हैं, ये वीडियो मैंने बना रखी है, तो जाके फटाफट से देख लीजिए उसको, ठीक है। अब मैं सिंपल आपको बताता हूँ पावर केबल को आपको किस तरीके से चेक करना होगा, ठीक है। पावर केबल को आपको लगाना है अडेप्टर के अंदर में, ठीक है। अब अगर मान लीजिए लाइट वाला अडेप्टर है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको मैं पावर में लगा लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने पावर में लगा लिया अडेप्टर को सबसे पहले, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए लाइट जल रही है, अब लाइट जल रही है तो इसका मतलब तो यह है कि पावर केबल ठीक है। और अगर पावर केबल जो है लगाने पर भी ये लाइट अगर नहीं जलती, ठीक है, मैं विदाउट लाइट वाले अडेप्टर की भी बात नहीं कर रहा, उसकी बात मैं अभी करने वाला हूँ बाद में, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने पावर केबल को लगाया और आपकी यहाँ पे लाइट चल गई, तो इसका मतलब पावर केबल आपकी 99% आपकी ठीक है, ठीक है। आप लाइट देख रहे हैं यहाँ पे ग्लो हो रही है। अगर लगाने के बाद में यहाँ पे आपकी लाइट ग्लो नहीं होती तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको इस तरीके से खींचना होगा, ठीक है, पावर केबल को। और नई मार्केट में पावर केबल मिल जाती है, बढ़िया वाली पावर केबल यूज़ करिए कीजिए। बढ़िया वाली पावर केबल आपको नॉर्मली दो सौ ढाई सौ रुपये के आसपास में कंपनी की मिल जाती है। बाकी नॉर्मली आप लेना चाहेंगे तो सौ रुपये में अवेलेबल मार्केट में हो जाती है। और सबसे लोकल लेना चाहें, मतलब सबसे बेकार वाली, वो पचास रुपये में भी अवेलेबल है। बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, बढ़िया केबल यूज़ करिए। बढ़िया केबल यूज़ करने से ही होगा, कभी भी ये पटाखा नहीं बोलती, ठीक है। आप देखेंगे कितना बड़ा प्लग वाला जो है मैंने खुद अपने अडेप्टर में यूज़ कर रखा है, तो बढ़िया केबल यूज़ करिए कीजिए। उसके बाद जो है आपने देखा दूसरी पावर केबल लेकर आए आप, ठीक है। दूसरी पावर केबल आपने यहाँ लगाई और आपने देखा यहाँ पे लाइट आ गई है, ठीक है। लाइट आने के बाद में जहाँ तक मेरे को लगता है कि 99% आपका अडेप्टर जो है वो रिपेयर हो जाएगा अगर लाइट इसमें नहीं आ रही है पावर केबल चेंज करने के बाद में। कभी कभार पावर केबल ख़राब होती है, यहाँ पे लाइट नहीं आ पाती, आप पावर केबल चेंज करते हैं यहाँ लाइट आ जाती है। फिर भी मान लीजिए आपने अपने लैपटॉप में लगाया और लैपटॉप ऑन किया, लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है, लैपटॉप ऑन नहीं हुआ, ठीक है। फिर अभी भी डाउट हो रहा है कि यार Charger में लाइट तो आ रही है, लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा, ठीक है, हो सकता है लैपटॉप ख़राब हो। उसके बाद जो है दोस्तों आपको मल्टीमीटर को ही काम में लेना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपको मल्टीमीटर से ही काम चलाना पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको मल्टीमीटर से किस तरीके से अपने अडेप्टर को चेक करना होगा, ठीक है। मैं मल्टीमीटर ले आता हूँ सबसे पहले। विदाउट लाइट वाले की भी अभी मैं बात करने वाला हूँ आप लोगों से, किस तरीके से आपको करना होता है। बाकी सेम ही होता है विदाउट लाइट वाले में भी। उसके लिए ये है कि आपको मल्टीमीटर की ही सहायता लेनी पड़ेगी, उससे आपको जो है लाइट से मदद मिल जाती है कि कम से कम अडेप्टर में पावर तो आ रही है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ मल्टीमीटर को ले लेना है। मल्टीमीटर को थोड़ा सा मैं खड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा आराम से दिख पाए किस तरीके से मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है।
अच्छा, आपको मल्टीमीटर को क्या करना पड़ेगा, 200 वोल्ट पे सेट करना पड़ेगा। 200 वोल्ट पे इसलिए सेट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जो है हमारा जो अडेप्टर है वो 19.5 वोल्ट का है, ठीक है। उसको हम 20 वोल्ट पे सेट करेंगे तो कभी कभार ऐसा होता है कि थोड़ी सी ना वोल्टेज ड्रॉप दिखती है हमारे को, ठीक है। अगर मान लीजिए 17 वोल्ट या 16 वोल्ट का अडेप्टर है तो आप 20 पे चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर हमारा जो अडेप्टर होता है लैपटॉप का वो हमेशा 200 वोल्ट पे ही टेस्ट होता है। तो ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे बिल्कुल सीधी लाइन दिख रही है और नीचे डॉट डॉट है, ये होता है डीसी का साइन, ठीक है। और यहाँ पे जो वी करके ऐसे ऐसे करके बना हुआ है, मतलब एक बारी ऊपर एक बारी नीचे, ये होता है आपका एसी का, एसी का साइन होता है और ये डीसी का साइन होता है। कभी भी अपने अडेप्टर को एसी पे चेक मत करना, हमेशा डीसी पे ही चेक करना, ठीक है। डीसी का आप साइन देख पा रहे होंगे, ये डीसी का साइन है। इसको 200 वोल्ट पे सेट कर दो, 200 वोल्ट पे आपका सेट हो चुका है। इसके बाद जो है आपको क्या करना होगा, ये दो प्रोब दिख रही हैं आपको, ठीक है, एक काली और एक लाल, ठीक है। काली वाली प्रोब जो होती है वो लगती है हमेशा कॉम के अंदर में, COM का मतलब होता है लाल आपकी लगेगी हमेशा, और ये होता है वोल्टेज की पिन, मतलब वोल्टेज होती है, लाल वाली को हमेशा वोल्टेज पे रखते हैं और जो ये हमारी जो ब्लैक वाली होती है वो हमेशा ग्राउंड पे रखते हैं, ठीक है। तो हमारे अडेप्टर में ग्राउंड क्या हो गया, हमारे अडेप्टर पे ग्राउंड हो गई, बाहर की जो आपको सतह दिख रही है ये हमेशा ग्राउंड होता है, ये आप देख पा रहे होंगे ग्राउंड है। तो ग्राउंड पे आपको इस तरीके से पकड़ के यहाँ पे टच कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको टच करना होगा, ठीक है। ये आपके काली वाली जो के, केबल है, मतलब जो प्रोब है, वो आपकी ग्राउंड पे लग चुकी है। अब आपको चेक करने के लिए अंदर क्या करना पड़ेगा, अंदर वाली सतह पे, ये जो अंदर आपको दिख रहा होगा ये छेद है, अंदर वाली सतह जो है वो वोल्टेज है, ठीक है। तो इस वाली काली वाली को प्रोब को आपको रखना होगा ग्राउंड में और दूसरी वाली रेड वाली प्रोब को रखना होगा आपको वोल्टेज में। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे वोल्टेज आ रही है 19.4, ठीक है। हमारा नॉर्मल अडेप्टर जो होता है nine point ninety, nineteen point three four या फाइव के आसपास का होता है, ठीक है। तो अडेप्टर जो है आपने चेक किया कि इसका मतलब अडेप्टर जो है आपका इस समय पे बिल्कुल ठीक है, ठीक है, 19.4 वोल्ट दिखा रहा है। अगर अडेप्टर ठीक है तो इसका मतलब आपके 100% लैपटॉप में दिक्कत है। आप लैपटॉप जो है टेक्नीशियन के पास लेकर जाइए और अपने लैपटॉप को बेफिक्र होकर ठीक करवाइए, ठीक है। आपने इसको चेक कर लिया कि आपका अडेप्टर जो है इस समय पे बिल्कुल ठीक है। अडेप्टर का भी आपको चेक करना हो मल्टीमीटर से तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। अच्छा, एक कंडीशन और होती है, मान लीजिए आपका ये अडेप्टर है, ठीक है, आपकी यहाँ लाइट तो आ रही है अडेप्टर के अंदर में, ठीक है, आपने यहाँ वोल्टेज चेक करी, वोल्टेज नहीं आ रही। अब क्या हो सकता है, इसका मतलब ये हो सकता है, हो सकता है आपकी जो वायर है, ये वाली जो लैपटॉप की वायर होती है इस साइड वाली, हो सकता है ये अंदर से कहीं कटी हुई हो या फिर जली हुई हो अंदर ही अंदर। कई बार ऐसा होता है कि हमें बाहर से पता नहीं लगता पर अंदर ही अंदर कटी हुई होती है। तो हमें क्या करना पड़ता है उस कंडीशन में, अपने अपने अडेप्टर को खोलना पड़ता है और अडेप्टर को खोलने के बाद में पिनों पे चेक करनी पड़ती है वोल्टेज। अगर पिनों पे वोल्टेज आ रही है तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट है कि आपके जो है अडेप्टर की वायर ख़राब है, ठीक है। मतलब अडेप्टर बिल्कुल ठीक है, अडेप्टर के यहाँ वोल्टेज आ रही है, इसका मतलब वायर ख़राब है। हम लोग जो है वायर को भी चेंज करते हैं, वायर जो है मार्केट में चेंज हो जाती है। तो अगर अगर आपको कभी भी अपने अडेप्टर की वायर को चेंज कराना हो तो Instagram पे जाके मुझे मैसेज कीजिए, आप जो है मुझे अपना Charger भेज के रिपेयर करवा सकते हैं। ओरिजिनल अडेप्टर बहुत ही बढ़िया तरीके से ओरिजिनल वायर के साथ हम जो है इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आपके उस समय पे वायर ख़राब है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये हो गई कि अगर मान लीजिए आपका जो है विदाउट लाइट वाला अडेप्टर है, ठीक है, अब इसमें लाइट तो है ही नहीं, ठीक है, मैं लाइट को छुपा लेता हूँ। अब इस तरीके से अडेप्टर है आपका। अब उसमें उसमें आपको क्या पता लगेगा कि क्या कर, सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं बिना लाइट वाले में, सबसे पहले बेफिक्र होकर आप जो है अपनी पावर केबल को चेंज कर लीजिए, ठीक है। पावर केबल को आपने चेंज कर लिया। पावर केबल को चेंज करने के बाद में आपने अपने लैपटॉप के अंदर लगाया, लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है दोस्तों। उसके बाद तो फिर सीधा आपको जो है मल्टीमीटर से ही अपने अडेप्टर को चेक करना पड़ेगा, जैसे मैंने आपको चेक करवाया। बाहर की पिन हमेशा ग्राउंड होती है, अंदर की पिन जो होती है वो हमेशा वोल्टेज होती है, और जो काली वाली जो होती है प्रोब वो हमेशा ग्राउंड के लिए होती है, और जो लाल वाली पिन जो होती है मतलब प्रोब जो होती है मल्टीमीटर की, वो जो है आपकी हमेशा वोल्टेज को चेक करने के लिए होती है। और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में हम लोग देखते हैं कि ब्लैक वायर हमेशा ग्राउंड के लिए ही यूज़ होती है, और जो रेड वायर होती है वो हमेशा वोल्टेज के लिए ही यूज़ होती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हैं अपने अडेप्टर को बहुत ही आसानी से घर बैठे। आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है, सीधा घर बैठे आपको जिस तरीके से मैंने बताया पूरी वीडियो देखकर आप जो है समझ गए होंगे किस तरीके से हमें जो है कभी हमारा लैपटॉप ऑन ना हो रहा हो तो हम अपने अडेप्टर को किस तरीके से चेक कर सकते हैं। लाइट वाला है तो लाइट वाले को किस तरीके से चेक कर सकते हैं, और विदाउट लाइट वाला है तो बेफिक्र होकर उसको भी जो है आप बहुत ही आसानी से अपने मल्टीमीटर की मदद से चेक कर सकते हैं। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो अडेप्टर है वो कितने वोल्ट का है, क्योंकि मैंने कई बार देखा है कुछ कुछ लैपटॉप में बारह वोल्ट का अडेप्टर, चौदह वोल्ट का अडेप्टर, सोलह वोल्ट का, उन्नीस वोल्ट का अडेप्टर लगता है। तो अगर आपका बीस से ऊपर का है तो आपको दो सौ पे चेक करना पड़ेगा, और अगर बीस से नीचे का जैसे अठारह वोल्ट, सोलह वोल्ट, तो आप जो है बीस पे रख के आराम से चेक कर सकते हैं। मतलब बीस से कम की वोल्टेज जो है आप बीस पे रख के चेक कर सकते हैं। अगर बीस से ऊपर की वोल्टेज होगी तो आपको दो सौ पे चेक करना होगा। और मान लीजिए अगर दो सौ तीस की वोल्टेज है, अगर मान लीजिए दो सौ तीस वोल्ट का अडेप्टर है इन केस, तो आपको फिर छः सौ पे रख के चेक करना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपका अडेप्टर जो है चेक होता है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि हम जो है लैपटॉप का अडेप्टर जो है मल्टीमीटर से और विदाउट मल्टीमीटर जो है किस तरीके से रिपेयर और चेक कर सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों जैसा कि भी आपने देखा, मैं जो है आपको अपने अडेप्टर की तरफ लेकर गया था और मैंने आपको बहुत ही आसानी से बताया कि अगर आपको अपने अडेप्टर को चेक करना हो लैपटॉप पे तो वो जो है आप विदाउट मल्टीमीटर और विद मल्टीमीटर किस तरीके से चेक कर सकते हैं, लाइट वाले अडेप्टर को किस तरीके से चेक कर सकते हैं, विदाउट लाइट वाले अडेप्टर को किस तरीके से चेक कर सकते हैं। बाकी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी अगर आप अपना अडेप्टर खरीदें नया तो वो जो है ओरिजिनल खरीदें और साथ में जो है लाइट वाला हमेशा खरीदें। लाइट वाले से जो है आपको चेक करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है। आधे से ज़्यादा तो लाइट अगर आपके अडेप्टर में दिख रही है तो आप समझ जाइए कि आपका जो है अडेप्टर बिल्कुल ठीक हो सकता है उस कंडीशन में, ठीक है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि हम जो है अपने लैपटॉप के अडेप्टर को किस तरीके से घर बैठे सिर्फ पाँच मिनट में किस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।